पटना में सोमवार को 22वीं जूनियर नेशनल वुशु चैंपियनशिप धूमधाम से शुरू हुई। Bihar Wushu Association की तरफ से आयोजित ये चैंपियनशिप सात अगस्त से 11 अगस्त तक चलेगी। इसका आयोजन पटना के पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में किया जा रहा है। देश भर से आए लगभग 1200 प्रतिभाशाली युवा wushu एथलीट इस चैंपियनशिप में हिस्सा ले रहे हैं। देश के उभरते wushu एथलीट अपना बेस्ट प्रदर्शन कर रहे हैं। Wushu एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष जितेंद्र बाजवा ने कहा कि इस तरह के आयोजन युवा एथलीटों के कौशल को निखारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
बच्चे पूरी तैयारी से आए हैं, उनकी ड्रेसेस, उनका सेंस देख के और उनका जो सब तैयारी है, मैं समझता हूं कि इसमें ये हमारे आने वाली नेशनल चैंपियनशिप जो है उसकी इनकी तैयारी बहुत हमें फल देगी। ये जूनियर बच्चे ही आगे चल के हम लोगों को देश को मेडल लाते हैं। तो इस तरह से जो नर्सरी तैयार हुई है ये बहुत ही अच्छी तैयार हो रही है नर्सरी wushu की, और देश का नाम ये बच्चे आगे आने वाले समय में गौरवान्वित करेंगे।
22वीं जूनियर नेशनल वुशु चैंपियनशिप युवा एथलीटों के लिए wushu में अपने कौशल, समर्पण और मजबूत इरादों को दिखाने का मंच प्रदान करती है। wushu एक तरह का मिक्स्ड मार्शल आर्ट खेल है जो बहुत तेजी से युवाओं में प्रचलित हो रहा है।